So hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। तो I hope कि आपकी Prelims की प्रिपरेशंस बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। क्लियर है ना? बस कॉन्टिन्यूटी में रखिएगा अपनी प्रिपरेशंस को। कोई भी प्रॉब्लम रहती है current affairs के रिगार्डिंग तो आप लोग हमें बता सकते हैं, क्योंकि हम लोग इन सेशंस के अंदर Target IAS 2021 सेशन के अंदर हम लोग current affairs को कवर अप करेंगे। अगर बात करें स्टूडेंट्स current affairs को, तो Prelims प्लस मेंस के अंदर जो भी क्वेश्चंस रहते हैं वो मैक्सिमम current affairs के बेसिस पे ही रहते हैं, और वो current affairs हम लोग कवर अप करेंगे मार्च 2020 से अप्रैल 2021 के current affairs को, यानी कि मोर देन 1 ईयर से भी ज्यादा के हम लोग current affairs यहां पे कवर अप करेंगे इन 70 डेज। अगर मैं बात करता हूं 70 डेज की, तो यानी कि Prelims 2021 से पहले हमारा ये सेशन खत्म हो जाएगा बहुत ही बढ़िया ढंग से, क्योंकि हम लोग यहाँ पे जितने भी current affairs को कवर अप कर रहे हैं ना, वो बहुत ही एक्सप्लेन्ड मैनर में कवर अप कर रहे हैं। याद रखिएगा, क्योंकि हर एक चीज को डिटेल स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। क्लियर है ना? और उतना ही डिटेल चाहिए जितना यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर? और अभी तक के हमने 25 लेक्चर्स को अटेंड किया, और 25 लेक्चर्स के अंदर हमने April, just a minute, March, April, मई और जून को कवर अप किया। इवन हमने जुलाई 2020 यानी कि ये 2020 के हमने 5 मंथ्स को मोस्टली कवर अप कर लिया है, अप्रैल, मई, जून एंड जुलाई। और आज हमारा 26th lecture है। My dear students, ये भी आपका जुलाई 2020 के current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है, और ये आज हमारा लास्ट लेक्चर रहेगा फॉर the July month. याद रखिए जुलाई 2020 का ये 26th lecture आपका लास्ट लेक्चर रहेगा, और अगला जो आपका लेक्चर आएगा 27th lecture, वो नेक्स्ट मंथ का होगा, और वो कौन सा रहेगा, वो आपका अगस्त से शुरू हो जाएगा। क्लियर? अब यहां पे मैं आपसे एक और चीज बोलना चाहूंगा कि कोई भी स्टूडेंट को current affairs के अंदर प्रॉब्लम रहती तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें, क्योंकि हम लोग current affairs को इस तरीके से कवर अप कर रहे हैं, यानी कि Aspirant को कोई भी प्रॉब्लम ना रहे, और ये सेशन देखने के बाद कि उसको स्टूडेंट को इतना बूस्टअप हो जाना चाहिए कि उसको current affairs में कोई आगे प्रॉब्लम नहीं आएगी इन फ्यूचर में। क्लियर है ना? बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, कोई भी प्रॉब्लम फिर भी रहती है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, क्योंकि कमेंट सेक्शन में लिखने से मुझे आपकी प्रॉब्लम्स को पता लग जाएगा और मैं नेक्स्ट सेशन के अंदर आपके वही डाउट्स को क्लियर कर लूंगा। क्लियर? बाकी मैं हर एक स्टूडेंट का अभी कमेंट चेक करता ही रहता हूं और उनको काफी अच्छा भी लग रहा है ये वाला। और अगर बात करें, ये सेशन हम कॉन्टिन्यूटी में रखेंगे, और अगर बात करूं मैं PDF की, तो स्टूडेंट्स हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग जाएं, नीचे सेक्शन में आपको वहां पे लिंक प्रोवाइड किया गया है, और वो लिंक पे आप जाकर अपना PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर?
तो अगर मैं अपनी बात करूं तो myself Karam Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS। तो स्टूडेंट्स, हम लोग आज अपना 26th lecture on the July 2020 current affairs को शुरू करते हैं। तो लीजिए, <clears throat> just a minute. Okay, अगर आज मैं बात करूं हमारी आज की सबसे पहली न्यूज की, तो वो रहती है direct monetizations for the funding deficit SBI, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जनरल स्टडीज पेपर 3 के लिए, यानी कि जीएस पेपर 3 के लिए काफी न्यूज इंपॉर्टेंट रहने वाली है हमारे लिए। वो क्या चीज है देखें, यहां पे लिखा एक रिपोर्ट आती है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से, कहते हैज रिकमेंडेड, या फिर ऐसा बोल सकते हो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने जो रिपोर्ट के अंदर रिकमेंडेशंस दी हैं कि डायरेक्ट मोनेटाइजेशंस होनी चाहिए, एक ऐसा पॉसिबल रास्ता है, एक ऐसा पॉसिबल वे है of funding the centre's deficit at lower rates. अब कंसेप्ट क्या है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने यह बोला है कि हम लोग अगर डायरेक्ट मोनेटाइजेशन शुरू कर दें तो वो ही एक पॉसिबल रास्ता रहेगा जो सेंटर के पास डेफिसिट है, जो गैप है, उसको भरने का at lower rates without increasing, अरे विदाउट, इससे इन्फ्लेशन मतलब महंगाई भी नहीं होगी and affecting debt sustainability. Clear, कोई डाउट तो नहीं है। अब my dear students, मैंने बोल तो दिया कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने रिकमेंडेशन दे दिया कि डायरेक्ट मोनेटाइजेशन कर दिया जाए ताकि जो भारत सरकार का जो डेफिसिट का प्रॉब्लम है वो कम ब्याज दर पर सॉल्व हो जाएगा और इससे महंगाई दर भी नहीं बढ़ेगा। अब प्रॉब्लम यहां पे आ गई कि what do you mean by direct monetization, तो वो क्या चीज है, <clears throat> एक आसान भाषा में बोला गया है कि भारत का सेंट्रल बैंक यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वो डायरेक्टली फंड प्रोवाइड करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट को deficit against the government bonds और सिक्योरिटीज, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को अब फिर से प्रिंट करना पड़ेगा, करेंसी को प्रिंट करना है, डेफिसिट तभी होगा ना अगेंस्ट किसके अगेंस्ट, अरे अगेंस्ट the जो भारत सरकार ने बॉन्ड्स और सिक्योरिटीज प्रोवाइड करवाई मार्केट के अंदर या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को दी for the direct monetization. Clear है? यहां लिखा 1997 तक the government used to sell securities. अब कंसेप्ट है जो भारत सरकार उस टाइम तक अपनी सिक्योरिटीज को बेचती थी, किसको, directly to the Reserve Bank of India. Bharat सरकार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को डायरेक्टली सिक्योरिटीज बेच देती थी और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करता था, उतनी सिक्योरिटी की मनी को लेवल करते हुए वो प्रिंट कर देता था। तो लिखा हुआ है कि this allowed the government to technically print equivalent amount of currency to meet its budget deficit. ये इंपॉर्टेंट है।
ये आ गया आपका डायरेक्ट मोनेटाइजेशन का एक बैकग्राउंड, एक उसकी हिस्ट्री। क्लियर? यहां पे लिखा कि this is different from the indirect. अब कंसेप्ट है ये अलग रहता है किससे, फ्रॉम the indirect monetization, यानी कि that RBI does when it conduct the open market operations. तो अब आरबीआई मतलब ये इनडायरेक्ट डायरेक्ट अलग रहता है मोनेटाइजेशन मेथड्स। तो आरबीआई क्या करता है, जब ओपन मार्केट ऑपरेशंस करेगा या फिर एंड और purchase the bonds in the secondary market. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है? बढ़ते हैं आगे। देखिए स्टूडेंट्स, एक बात याद रखें, जब तक आप हर एक चीज को थोड़ा सा आराम से और डिटेल में नहीं पढ़ोगे तब तक न्यूज को समझ में नहीं आएगा, क्योंकि हमने न्यूज को क्रैम नहीं करना है, उसको मेमोराइज नहीं करना है, उसको समझना है, ताकि हम लोग आने वाले फ्यूचर एग्जाम में तैयारी कर सके अच्छे ढंग से और उसको मेंस के अंदर बहुत बढ़िया ढंग से लिख सकें। क्लियर? यहां पे नेक्स्ट आया, कहते मोस्ट एजेंसीज, अब भारत के अंदर कुछ ऐसी एजेंसीज हैं एक्सपेक्ट की गई हैं जो India's GDP gross domestic product to contract by more than 5% in the कौन से ईयर में, फाइनल ईयर में 2020 से 2021 तक। तो उसके रिजल्ट्स क्या निकले, कहते as a result of slump in the economy activity. अरे इसी के कारण तो एक्टिव जो आपकी इकोनॉमी है उसके अंदर गिरावट देखने को मिली। कहते this has also lead, तो इसके कारण जो आपकी 5% की इकोनॉमी गिरी तो वो क्या करता है, कहते also lead to reduction in the revenue of the government. अब कंसेप्ट तो वही हो गया, अगर आपका 2020 से 21 तक जो आपकी इकोनॉमी है लेट से 5% गिर गई, तो गिर गई का मतलब क्या रहेगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो रेवेन्यू है, जो उसको पैसा बनता था, अरे वो गिर गया, वो कम हो गया। तो लिखा तो है कि reduction in the revenue of the government, बिल्कुल ठीक। अब आगे देखा गया further State Bank of India ने नोट किया दैट कि जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है भारत का वो कोलैप्स हो चुका है, is pushing up the डेप्ट। अब कंसेप्ट क्या है, जो एसबीआई ने नोट किया कि भारत का अगर जीडीपी कोलैप्स हो गया, is pushing up, वो धक्का लगा रहा है किसको, डेप्ट, कर्जे को, डेप्ट to GDP ratio by at least 4%। अब कंसेप्ट है कि डेप्ट, कर्जा और रेशो को कहां तक ले गया, अरे 4% तक ले गया। क्यों? अरे क्योंकि जो आपकी जीडीपी कोलैप्स हो रही है, इसके कई रीजंस रहते हैं, मैं तो एक ही बोल सकता हूं अभी तो कोविड-19 के कारण। क्लियर है ना? यहां पे आगे बोला जो इंडिया का कर्जा है और जीडीपी रेशो की डेप्ट to GDP ratio is projected to rise to, concept है उसको बढ़ाना है, राइज टू अराउंड 170 लाख करोड़ और 87.6% of the GDP in the 2021 year. From कहां से? अरे कहां से? अगर मैं आज की बात कर लूं 2020 का कितना डाटा था, तो वो था 146.9 लाख करोड़, मतलब 72.2% ऑफ जीडीपी। तो यहां पे आप लोग ये चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखना स्टूडेंट्स, जस्ट अ मिनट।
कि हमारे पास जो जीडीपी की रेशो आई वो आई 72.2% और इसको हमने जीडीपी को बढ़ाते हुए 87.6% करना है। कौन से ईयर में? 2021 के फाइनल ईयर तक हमने करना ही करना है ये चीज को। क्लियर? और आपको ये मैंने परसेंटेज बता दिया, यहां पे प्राइस मनी भी लिखी हुई है, 146.9 लाख करोड़ से कितना लेकर जाना है, 170 लाख करोड़ तक। ये एसबीआई ने डाटा दिया, ठीक है, और वो डाटा है डेप्ट टू जीडीपी रेशो, कर्जा बटा जीडीपी रेशो। क्लियर है यहां तक? लिखा अगर हायर होता है डेप्ट टू जीडीपी रेशो, इसका मतलब क्या रहेगा? Less probability of country to pay back its डेप्ट। अब कंसेप्ट देखिए, ये कंसेप्ट देखिए, इससे आपको रिलेशंस में भी पता लगेगा। अब कंसेप्ट क्या है, कहते हैं अगर आपका डेप्ट divided by GDP ratio decline कर रहा है, बोला गया ना, अरे एक I am sorry, just a minute, सबसे पहले इंक्रीज वाला केस ले लेते हैं। अगर इंक्रीज हो गया तो इंक्रीज का मतलब क्या होगा? मुझे एक चीज बताएं, मुझे डेप्ट अपॉन जीडीपी मेरा इंक्रीज तभी होगा जब मेरा कर्जा बढ़ जाएगा, जब मेरा कर्जा बढ़ जाएगा और मेरा जीडीपी, भारत का जीडीपी गिर जाएगा, तभी मेरा नेट रिजल्ट बढ़ेगा। ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया। अगर मेरा कर्जा बढ़ गया, जीडीपी कम हो गई, तो इसका मतलब क्या हो गया कि प्रोबेबिलिटी होगी उस देश की जिसका ये रेशो बढ़ गया कि वो country to pay back its डेप्ट, less probability कि अब उसके लेस चांसेस, कम से कम चांसेस हो गए कि उसने अगर कोई भी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स या यूएसए से किसी से भी अगर लोन पे, कोई भी एजेंसी से, G20 G7 से किसी से भी अगर पैसा उठाया उसने, तो वो लेस चांसेस हो गए कि वो पैसा वापस कर पाए। And the higher its risk of default, तो वो डिफॉल्ट भी घोषित हो सकता है। तो इससे क्या रहता है, पूरे वर्ल्ड लेवल पे जो एक कंट्री है, कोई भी कंट्री है जिसका ये रेशो इंक्रीज कर गया, अब वो कर्जा नहीं दे पा रहा है, तो वर्ल्ड में उसका जो रैंकिंग रहता है वो क्या करेगा, रैंकिंग डिक्लाइन करेगा। अगर my dear students ranking decline करेगा तो इंटरनेशनल लेवल पे वो ट्रेड भी कम कर पाएगा। तो इससे क्या होगा, इससे उसकी इकोनॉमी और भी इफेक्ट करेगी। कंसेप्ट देखें आप लोग, मैं एक मिनट आपको थोड़ा सा और बताता हूं। यहां पे पेज ले लेते हैं हम लोग, जस्ट अ मिनट। यहां पे लिखा कि डेप्ट डिवाइडेड बाय जीडीपी, हमने ये बोल दिया कि जिस भी कंट्री का ये बढ़ेगा वो कंट्री को क्या होगा, लेस प्रोबेबिलिटी। अब उसके पास कम से कम चांसेस होंगे जो उसने कर्जा लिया है टू रिटर्न that money.
ठीक है, अब ऐसा कैसे हो जाएगा? अरे कंसेप्ट देखिए, अगर मेरा कर्जा बढ़ा, मेरी जीडीपी घट गई, तभी तो मेरा ये रेशो बढ़ गया। अब इससे क्या होगा, होगा क्या, less probability to return that money. तो क्या होता है, जो वर्ल्ड लेवल पे जो आपकी रैंकिंग है, आपके कंट्री की रैंकिंग रहती है, वो और कम हो जाएगी। अगर आपकी रैंकिंग कम होती है तो आपका ये ट्रेड में भी इफेक्ट करेगा। अगर सर आपके ट्रेड में इफेक्ट करता है तो ओवरऑल ये किसको इनडायरेक्टली इफेक्ट कर रहा है, ये आपकी इकोनॉमी को इफेक्ट कर रहा है। अच्छा, अगर इसको हम लोग रिवर्स कर दें, अगर हम लोग इसको कर दें reverse, just a minute, just a minute, अगर मैंने इसको बोल दिया my dear students ये घट गया, ये रेशो घट गई। स्टूडेंट्स अगर ये रेशो आपकी घट गई तो ये कैसे पॉसिबल है? ये अगर मैं इंडिया की, let's say India की बात कर रहा हूं, तो डेप्ट अपॉन जीडीपी रेशो कम कैसे हो सकती है? जब मेरा डेप्ट कर्जा कम हो जाए और मेरी जीडीपी बढ़ जाए, भारत की अगर जीडीपी बढ़ गई तभी तो मेरा ये रेशो डिक्लाइन कर जाएगा। अगर ये ऐसा होता है, अगर ये रेशो डिक्लाइन करती है तो मोर प्रोबेबिलिटी, तो मतलब 100% एक तरह की गारंटी बोल सकते हो, तो गारंटी हो जाएगी उस देश की जिसका ये रेशो कम हो रहा है कि जो पैसा उसने लोन पे उधार लिया वो वापस होगा। ठीक है, उसके अंदर उसकी वर्ल्ड रैंकिंग का भी बढ़ेगा और ट्रेड भी बढ़ेगा और ओवरऑल इनडायरेक्टली उसकी इकोनॉमी भी बढ़ेगी। तो ये कंसेप्ट है आपका, ये एक छोटा सा फॉर्मूला था इकोनॉमी में। क्लियर है यहां तक? बढ़ते हैं आगे। तो यहां पे लिखा क्या है, ये एक देखते हैं वाइल्ड स्विंग्स हैं। ये कौन से स्विंग्स हैं, इसको थोड़ा सा अगर पढ़ा जाए तो ये स्विंग्स रहते हैं सरकार के हाई गवर्नमेंट बोरोइंग्स। कंसेप्ट देखिए एक मिनट, कहते हाई गवर्नमेंट बोरोइंग्स, अगर मार्केट से उठाते हो आप लोग, can raise interest rate, तो ब्याज दर बढ़ जाएगा। ये है मोनेटाइजेशन can avert this, बिल्कुल ठीक। Can also deny credit to the private companies, बिल्कुल सही कंसेप्ट है ना ये वाला। बेसिक्स लगाए हैं यहां पे मैंने, हालांकि ये बहुत बेसिक मैंने आपके लिए कटिंग लगाई है। यहां पे लिखा रिस्क ऑफ मोनेटाइजिंग बोरोइंग्स, तो क्या रहता है, हाई इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन बढ़ सकती है, मतलब महंगाई बढ़ सकती है। करेंसी डिप्रिसिएशन हो सकता है, सॉरी डेप्रिसिएशन हो सकता है। Deteriorations in the macro economic balance. Similarly in Feb government announce fiscal deficit target for 2020 से 2021 का कितना रहेगा, 3.5% का। ये डाटा इंपॉर्टेंट है, ये डाटा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। और अगर मैं बात करूं नॉमिनल एक्सपेक्ट्स कितना करता है, वो है 7% का। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं आपको यहां पे? आगे बढ़े, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग।
यहां पे इसी को कंटिन्यू करते हैं तो लिखा, कहते जो रिपोर्ट SBI के द्वारा आई उसमें आर्ग्यूड किया गया that fiscal responsibility and the budget management. हमने इवन FRBM के ऊपर एक कंसेप्ट लेक्चर लगा रखा है स्टूडेंट्स। आप लोग जिस स्टूडेंट ने भी मेरा कॉन्टिन्यूटी में लेक्चर्स देखते आ रहे हैं तो उसको बहुत अच्छे तरीके से पता होगा कि what do you mean by FRBM, जो fiscal responsibility and budget management में हमने न्यूज पढ़ी थी कि भारत सरकार ने बोल दिया कि जो आपकी फिस्कल डेफिसिट है उसको कम नहीं करना है, बट अगर देखा जाए भारत के राज्य सरकारें बोलती हैं कि उसको डेफिसिट के अंदर कुछ परसेंट की छूट दी जाए ड्यू टू the pandemic. तब न्यूज में हमने पढ़ा था कि fiscal responsibility and the budget management act जो 2003 था, क्लियर कहते तब ये FRBM act 2003 allow करता है कि direct monetization deficit in the certain exceptional circumstances, the Covid pandemic being one such. तो इन्होंने भी बोल दिया कि कोविड पैंडेमिक के कारण हम लोग डायरेक्ट मोनेटाइजेशन के ऊपर कंसंट्रेशन कर सकते हैं, क्योंकि यहां पे लिखा है ना कि FRBM के अकॉर्डिंगली कि ऐसा डायरेक्ट मोनेटाइजेशन हम लोग एक एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस के अंदर यूज कर सकते हैं। तो ठीक है स्टूडेंट्स, एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस तो इंडिया के अंदर ऑलरेडी पड़े हैं, प्रेजेंट हैं कोविड-19 पेंडेमिक के कारण, क्योंकि हमारी economy day by day down जा रही है, बिल्कुल ठीक है ना, क्राइसिस में आ रही है। नेक्स्ट आता है, यहां पे लिखा the report argued, तो अब रिपोर्ट क्या आर्ग्यू करती है that bringing growth back is more important. अब कंसेप्ट है कि ग्रोथ को हम लोगों ने बढ़ावा देना, फिर से उसको बढ़ाना है, more important to debt sustainability as compare to the fiscal conservation. इसका मतलब क्या होगा कि ये इन्वॉल्वमेंट किसको कर रहा है, कहते हैं which involve lower level of public spendings, lower taxes, lower government debt. Clear, ये चीज इंपॉर्टेंट है, this is your important for the prelims perspective. याद रखिए ये प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा पहला पॉइंट आपका। क्लियर है स्टूडेंट्स? थर्ड पॉइंट पे चलते हैं। लिखा कि एज the current level, अब अगर बात करूं करंट लेवल की फॉरेन एक्सचेंज की, रिजर्व्स are sufficient. अब कंसेप्ट ये है कि भारत के पास भी फॉरेन करेंसीज का एक रिजर्व पड़ा होता है जब हमने एक्सचेंज को करना होता है। कहते एज the current level, तभी वो लिखा current level of foreign exchange reserves are sufficient, लिखा ठीक है सफिशिएंट है, to meet any external debt obligations, ताकि जो भारत ने दूसरे पड़ोसी देश से कर्जा ले रखा है हम लोग उसको वापस कर सके। तो वहां पे लिखा है कि meet any external debt obligations, बिल्कुल करेक्ट है। Also since most of the debts is domestically owned, but ज्यादातर कर्जे हम लोग इंटरनली ही लेते हैं, कहते the debt servicing of the internal debt is also not an issue. Clear?
ये आप लोग मेंस पर्सपेक्टिव में इस तरीके का डाटा लिख सकते हो, यहां पे भी आप लोग मेंस के अंदर डाटा यूज कर सकते हो। क्लियर? बट प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से आपका पहला ही पॉइंट सिर्फ इंपॉर्टेंट रहेगा। बढ़े आगे। नेक्स्ट लिखा यहां पे एक real challenge is the contraction. अब कंसेप्ट है जो असली चैलेंज है वो है कॉन्ट्रैक्शन। किसका? अरे इकोनॉमिक ग्रोथ का। Clear? Which can turn interest rate growth differential into a positive trajectory. Clear? ये चीज आप लोग स्टूडेंट्स, जस्ट अ मिनट, यहां पे ना ये चीज को आप प्लीज नोट डाउन कर लो, ये इंपॉर्टेंट रहता है इस तरीके का डाटा कि एक एक्चुअल चैलेंज क्या है। मैं बोल दूं क्रक्स क्या है इस न्यूज का कि हमने रियल चैलेंज है कि जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है इकोनॉमिक ग्रोथ का उसको टर्न करना है इंटरेस्ट रेट से ग्रोथ डिफरेंशियल पॉजिटिव ट्राजेक्टरी की तरफ। क्लियर? और एक चीज यहां पे ये नोटिस करना है कि जो आपका फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी है एंड बजट मैनेजमेंट है उसने ही बोल दिया है कि एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस के अंदर हम डायरेक्ट मोनेटाइजेशन डेफिसिट को यूज कर सकते हैं, अलाउ कर सकते हैं, और कोविड-19 creates the exceptional circumstances in India. यहां तक क्लियर है? कोई डाउट है तो प्लीज बताइए, अदरवाइज हम लोग आगे मूव करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, कोई भी डाउट रहता है ना एक वर्ड का भी तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखा करो आप लोग, इससे पता लगता रहता है। क्लियर? नेक्स्ट आता है, हमारी न्यूज आती है no postal ballots for above 65 in Bihar. तो 65 इयर्स की एज के ऊपर वालों के लिए पोस्टल बैलेट्स नहीं है। ये है जनरल स्टडीज पेपर 2 के लिए इंपॉर्टेंट। तो शुरू करता हूं मैं। यहां पे लिखा the Election Commission of India has decided against extending the postal ballots to electorals above the 65 year of age in the upcoming Bihar Assembly elections due to the logistical challenges. Clear है? चलिए आगे। यहां पे लिखा अर्ली इन the June 2020 जो लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने recommendations on the recommendation of Election Commission of India कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की रिकमेंडेशन के आधार पे जो लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने extended the postal ballot facility to the electorals over the 65 years of age, यानी कि being most vulnerable to the COVID-19। Even यहां पे लिखा कि COVID-19 patients and those suspected to have it by notifying a change to the conduct of election rules 1961।
Prelims perspective से डाटा ये इंपॉर्टेंट है आपका। क्लियर? नेक्स्ट आया, इससे पहले जो पोस्टल बैलेट्स हैं were extended to the person with disability. अब इससे पहले क्या हुआ था, जो आपके पोस्टल बैलेट्स हैं उसको एक्सटेंड किया गया था कब तक, किसके लिए, वो था पर्सन्स विद डिसेबिलिटी, मतलब PWDs and electorals over the 80 years of age. Concept है कि electorals over the 80 years of age in November 2019 ahead of the Jharkhand and Delhi elections. Clear? कोई डाउट तो नहीं है? नेक्स्ट आया यहां पे कि the postal ballot facility. अब जो पोस्टल बैलेट फैसिलिटी है electorals above the 65 years is different from the conventional postal services. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक कोई डाउट तो नहीं है आपको? यहां पे देखते हैं, ये बोलते हैं यहां पे कि for above 65 year of age and COVID-19 patients it works as polling station on the move. Concept है कि 65 इयर्स ऑफ अबव वाले एज वाले जो ह्यूमन बींग्स हैं, जो सिटीजन्स हैं बिहार के अंदर, एंड कोविड-19 पेशेंट्स के लिए ये कंसेप्ट बन गया कि ये polling station on the move है, with the polling staff visiting the homes of such electorals, having them fill out their ballots, seal them in the envelope and taking it back. तो ये कंसेप्ट हो गया, ये तो ठीक है, मतलब घर घर जा जाकर वो लोग खुद ब खुद बैलेट डलवाएंगे फॉर the किसके लिए, सिटीजन्स वो जिसकी एज 65 ईयर्स से ज्यादा है या फिर जो कोविड-19 पेशेंट्स हैं। क्लियर? कहते it was done to minimize vulnerability and exposure at the polling stations for above 65 and not deprive the COVID-19 patients and people under quarantine of their voting rights. Important. यहां पे मैं इसको हाईलाइट करूंगा, यहां पे मैं इसको हाईलाइट करूंगा। लिखा है the COVID-19 patients and people under quarantine of their voting rights. Clear? कोई डाउट तो नहीं है? तो ये आपके लिए प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है ये डाटा, क्योंकि वोटिंग राइट्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, चलें आगे। इवन यहां पे लिखा आफ्टर रिव्यूइंग the preparations, अब रिव्यू करने के बाद बिहार सरकार का प्रिपरेशंस को, the election commission has made this decision keeping in mind the logistical staff and the safety protocols related constraints. कोई डाउट तो नहीं है, हम लोग आगे बढ़ सकते हैं ना।
कहते हैं for collecting votes of so many electorals, additional staff and the security will be required and would not be possible to arrange the facility for about 72 lakh electorals, about 10% of the total 7.19 crore electorals in the state. Clear है ना? ये एक डाटा बताया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से। यहां पे लिखा कि जो स्टेट अथॉरिटीज हैं, राज्य की अथॉरिटीज है जो, are already preparing 34,000 additional polling stations in order to limit electorals to 1000 at each locations. अब बिहार सरकार ने क्या कर दिया, उसकी लोकल अथॉरिटीज ने क्या कर दिया, 34,000 एडिशनल पोलिंग बूथ्स बना दिए ताकि लिमिट रखा जा सके 1000 से भी कम हम लोग लोकेशंस बनाएंगे इलेक्टोरल्स के लिए, मतलब 1000 से कम इलेक्टोरल्स एक पोलिंग बूथ पे रहेंगे। और ये भी कंसेप्ट कोविड-19 को देखकर रखा गया था। कहते it also require additional polling personnels, तो एडिशनल पोलिंग पर्सनल्स की भी नीड पड़ेगी, which is an administrative challenge in itself. तो ये अपने आप में एक एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंज है कि इतने पोलिंग बूथ्स के ऊपर आप लोग मॉनिटरिंग और मैनेजमेंट कैसे करोगे। क्लियर, ये चैलेंज था। नेक्स्ट आया पोस्टल बैलेट सिस्टम। ये क्या चीज है ये देखते हैं। कहते हैं ballot paper are distributed electronically. जो बैलेट पेपर है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है इलेक्ट्रॉनिकली इलेक्टोरल्स को, and return to the election officer by the post. और जो इलेक्टोरल्स हैं वो इलेक्शन ऑफिसर को पोस्ट के जरिए वापस करते हैं अपना वोट डाल के। कहते currently on the following voters are allowed to cast their votes through the post ballot. अब कंसेप्ट है कुछ कुछ को ही ये पोस्टल बैलेट की फैसिलिटी अवेलेबल है, जिसमें से एक आता है सर्विस वोटर्स, वो वोटर्स जो आर्म्ड फोर्सेस के अंदर है, armed police forces of state and the government servants posted abroad, ठीक है। नेक्स्ट है वोटर्स ऑन इलेक्शन ड्यूटी, जो इलेक्शन ड्यूटी के उस टाइम इलेक्शन ड्यूटी के ऊपर है वो। नेक्स्ट आया voters above the 80 years of age या फिर person with disabilities. Next आया voter under preventive detentions, clear. कहते exceptions of the above mention category. अब इससे भी अगर एक्सेप्शन दिखा जाए चार कैटेगरीज को छोड़कर, voter is provided under section 60 of the representative of the people's act 1951। Again data ये इंपॉर्टेंट है, ये सारी की सारी स्लाइड आपके लिए सिर्फ प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगी, प्लीज इसको नोट डाउन करके रखें आप लोग। फिर भी कोई डाउट है मैं फिर से बोल दूंगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। आगे बढ़ते हैं।
हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है रावणा एविएशन रूट श्रीलंका। तो ये क्या चीज है देखें, लिखा the civil aviation authority of Sri Lanka, जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है हमारे नेबरिंग कंट्री श्रीलंका की, उसने देख लिया has sought relevant documents and the literature from the public to study the mythological character Ravana's aviation routes. Concept देखिए जो हिंदू धार्मिक ग्रंथों के अनुसार है कि रावणास एविएशन रूट्स। तो क्या हो रहा है यहां पे, श्रीलंका की सिविल एविएशन अथॉरिटी ने देख लिया कि documents and the literature from the public to study, वो स्टडी करने जा रहे हैं मैथोलॉजिकली कैरेक्टर किसका, रावणास एविएशन रूट। क्लियर है? यहां लिखा the civil aviation authority will lead a research project. अब कंसेप्ट क्या आता है कि आपकी जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है श्रीलंका की, वो एक प्रोजेक्ट को लीड करने जा रही है, रिसर्च प्रोजेक्ट, जिसका टाइटल रहेगा किंग रावण। हम बोलते भी हैं जो श्रीलंका का राजा था रावण, उसकी बात की गई है। An ancient domination of aerial routes now lost, ये बोलना है civil aviation authority of Sri Lanka का। लिखा the project aims to bring out, अब ये प्रोजेक्ट क्यों शुरू किया तभी तो ये न्यूज आई होगी ना, इसके पीछे क्या कारण है। लिखा the project aim to bring out an authoritative narrative about the King Ravan, as there are many stories about the Ravan flying aircrafts and covering these aerial routes. Clear? कहते according to the Civil Aviation Authority, it was Ravan who used a flying machine called Dandu Monara. Important. Art and culture perspective से इंपॉर्टेंट है, याद रखिए क्या बोला गया था उस रथ को, Dandu Monara, to fly not only within the country but also in the Southeast Asian regions. Clear? ये दावा किया गया है civil aviation authority of Sri Lanka के द्वारा। कहते हैं श्रीलंकन टूरिज्म सेक्टर प्रमोट करेगा the Ramayana trail for the visitors from India, कि भारत से जो भी विजिटर्स आ रहे हैं उसके लिए श्रीलंका टूरिज्म ने प्रमोट किया रामायणा ट्रेल्स को, one of the Sri Lanka's largest tourism market. Clear? Even लिखा Sinhala Buddhist community, the majority Sinhala Buddhist community hail the King Ravan. Again most important for the prelims perspective. अरे कौन सी कम्युनिटी थी स्टूडेंट्स? वो थी सिन्हाला बुद्धिस्ट कम्युनिटी थी जो हेल करती थी किंग रावण को। मैं इसको आपके लिए बोल्ड कर देता हूं, याद रखें इस तरीके के क्वेश्चंस काफी देखने को मिलेंगे आपको यूपीएससी के अंदर। क्लियर है स्टूडेंट्स? ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी आप लोगों के लिए।
नेक्स्ट है, अब लिखा, जस्ट अ मिनट, यहां पे लिखते हैं कि Dravidian parties in the Tamil Nadu acknowledges the Ravana as the brave king similar to the Buddhist community of Sri Lanka. Even Sri Lanka named it first satellite Ravana 1 launched in the 2019. 2019 में श्रीलंका ने अपने सबसे पहली सैटेलाइट को भी लॉन्च किया था रावणा 1 के नाम से। अब what do you mean by Sinhala Buddhist community, जिसका हमने रिसेंटली ये स्लाइड में जिक्र किया है, जो इंपॉर्टेंट है। तो देखिए आप लोग यहां पे लिखा एक कम्युनिटी है जो फोकस करेगी किसके ऊपर, सॉरी वो है थेरावाड़ा बुद्धिज्म। कौन सा बुद्धिज्म है? Theravada Buddhism, which is a majority belief system of most of the Sinhalas in Sri Lanka. Clear? कहते it mostly originated in the reactions to the colonizations of Sri Lanka by the British Empire and became increasingly assertive in the years following the independence of the country. ठीक है, अब कंसेप्ट आया इसका एथनिक, इसका पहनावा, ये दिखते कैसे दिखते, कहते ethnic conflicts in the Sri Lanka. जो कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं श्रीलंका के अंदर इस कम्युनिटी को लेकर, वो रूटेड, उसकी जड़ें हैं। डिस्क्रिमिनेशन हुआ against the Tamil minority by the Sinhalese majority. अब कंसेप्ट यही हुआ था ना कि सिन्हालास थे मेजॉरिटी के अंदर और तमिल वाले थे माइनॉरिटी के अंदर, इन दोनों के बीच में होता है conflict after the end of the British colonial domination in the 1948। ये चीज प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है कि ऐसा कौन से मेजॉरिटी में, कौन सी मेजॉरिटी में कम्युनिटी थी श्रीलंका के अंदर जब Tamils are minorities in Sri Lanka, तो हम लोग डायरेक्टली बोल सकते हैं that they are the Sinhalas, जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी है, जो फोकस करते हैं थेरावाड़ा बुद्धिज्म को। ठीक है, ये चीजें आप लोग स्टूडेंट्स अंडरलाइन करके रखें, ये प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा आपको डाटा। क्लियर है? मैं आपको फिर से वही चीज बोल देता हूं स्टूडेंट्स कि आप लोग बस बने रहें, current affairs में आपको मैं कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब थेरावाड़ा बुद्धिज्म क्या चीज है? कहते हैं it is most ancient branch, ये बहुत ही एशियंट ब्रांच है थेरावाड़ा बुद्धिज्म की, of extant Buddhism today. It remains closest to the original teaching of the Buddhism. ये एक्चुअल सबसे ज्यादा क्लोज हैं जो बुद्धा के सबसे ज्यादा ओरिजिनल टीचिंग से। कहते थेरावाड़ा बुद्धिज्म डेवलप हुआ था श्रीलंका के अंदर एंड स्प्रेड हो चुका है साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, मतलब चाइना के अंदर भी आप लोग बोल सकते हो फिर तो। क्लियर?
आगे बढ़ते हैं। It is dominant form of religion in Cambodia, Laos, Myanmar, Sri Lanka and Thailand. लिखा इन इंडिया, भारत के अंदर भी the strain of Buddhism is represented by the followers of Doctor B R Ambedkar known as the Ambedkar Buddhism who are exclusively to the India. Prelims important है और ये डाटा भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा कि थेरावाड़ा बुद्धिज्म को लेकर क्वेश्चंस अराइज हो सकते हैं, it might possible. Clear? बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज की तरफ। अब हमारी नेक्स्ट न्यूज आती है इन्वेस्टमेंट इन इंडिया, भारत के अंदर किस किसने निवेश किया। देखिए यहां पे आता है कि according to the recent survey by the Projects Today, कहते हैं fresh investment announcements in India slump. अरे खिसक गया, जो हो रहा था नहीं हुआ। Announcements in the slump to the lowest in the 5 year. पिछले 5 साल में सबसे कम इन्वेस्टमेंट भारत में हुआ, स्लम्प आ चुका है in the first quarter of the financial year 2020 से 2021। अब ये कोविड-19 के कारण भी इफेक्ट्स पड़ते हैं इसके ऊपर, याद रखें। लिखा the period saw extended pandemic induced lockdowns, बिल्कुल ठीक। अब इस time Tamil Nadu emerge as the country's top investment destination, prelims perspective से इंपॉर्टेंट। तो उस टाइम पे तमिलनाडु टॉप कर रहा था इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशंस पे। कहते Project Today is an independent firm that tracks investment project in the country. Important है my dear students, वो कौन सा प्रोजेक्ट है जो भारत के अंदर निवेश करने वालों को डिटेल स्टडी कर रहे हैं, वो है Project Today is an independent firm. ये एक इंडिपेंडेंट फर्म है जो ट्रैक करेगा, मतलब रिकॉर्ड कर रहा है investment projects in the country. Important, important है, मैं बार बार बोल रहा हूं आप लोगों को। क्लियर? नेक्स्ट आया, कहते हैं in April there was an announcement of 260 new projects जिसकी कॉस्टिंग रही 20,181.6 करोड़। और मई के अंदर, ये मैं आपको डाटा दिखा रहा हूं क्योंकि डिक्लाइन हो रहा है ना, मई के अंदर ये रोज कर गया 436 और पैसा कितना लाया 37,992 करोड़। जून के अंदर जब अनलॉक शुरू हो गया, unlocking 1.0 of the economy, there was a further surge in the number of new projects. In all, the month saw announcements of 545 new projects और जिसकी कॉस्टिंग रही 39,755.43 crores। और ये भी पॉसिबल क्यों हो पाया, हम लोग इतनी फिगर पे क्यों जा पाए? Due to the unlock processing. अब अनलॉक शुरू हो चुका था। क्लियर? इवन लिखा जो रिलायंस है secured investments from some of the world's largest firms. अब रिलायंस के अंदर भी निवेश किया गया गूगल के द्वारा, फेसबुक के द्वारा, और वो हमने क्या चीज देखी, फेसबुक ने जो रिलायंस के अंदर निवेश किया वो है Jio Facebook deal, and Intel ने भी रिलायंस के अंदर निवेश किया है। अब देखें यहां पे है ऑयल टू केमिकल के अंदर, ऑयल एंड गैस के अंदर, media and distribution, Reliance retails और जियो प्लेटफॉर्म के अंदर भी ये आपका निवेश है। क्लियर? लिखा the Reliance India Limited Facebook deal will enable the 3.5-year-old Jio platform which has about 388 million users to accelerate the rollout of a new commerce strategies. Clear? और ये रहे आपके CMD Mukesh Ambani और CEO mark Zuckerberg Facebook के। क्लियर? तो ये डाटा आपके लिए, आप लोग थोड़ा सा इसके ऊपर फोकस किया कीजिए कि ये रेवेन्यू कितना आ रहा है, सर 86 आ रहा है, और ऑयल टू केमिकल का 71.4 है और यहां पे 7.4, एंड ऑयल एंड गैस में 0.5 से 0.1, मीडियम डिस्ट्रीब्यूशन में ये आपको फिगर दिखाया गया कहां पे। क्लियर? अब सिमिलरली देखें 1.1 किसका आ रहा है सर, रिलायंस का है, और 0.1 सर जियो का। रिलायंस रिटेल्स में 21.1 रिलायंस का और 1.2 किसका होगा सर? सर वो होगा फेसबुक का। क्लियर? और कनेक्टिविटी में wireless, home broadband, enterprises, SMB and narrow broadband IoT। Clear? और ये सारे के सारे डीजी एप्स में भी फेसबुक ने निवेश किया। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आया, however fresh projects expenditure from the central government agencies dipped in the June 2020, though it is expected to rise in coming months। तो अभी भी हमें एक्सपेक्टेड है कि ये बढ़ जाएंगी आने वाले कुछ महीनों में। जैसे कि आत्मनिर्भर भारत है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना have been insulated from the expenditure cut measures। Clear? ये हमने देखा भी था इवन। अब coming quarters will also demonstrate the efficiency of centres stimulus packages। यहां पे इवन लिखा कि that include financial and the fiscal reforms। Agriculture को भी लेकर कंसीडर किया गया, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को भी है, private domestic private capitals attracting the foreigners। कहते हैं investment projects were largely dominated by the government sector. अरे डोमिनेट करने वाले वो गवर्नमेंट सेक्टर्स हैं, and the private promoters also announce new projects. यहां पे लिखा the pandemic gave boost. अब जो आपका पेंडेमिक है उसने कोविड-19 के पेंडेमिक के ने भी एक चीज को बूस्ट कर दिया। सर वो चीज क्या है? वो है personal protection equipment, PPE kit जिसको बोला गया, मास्क, सैनिटाइजर्स एटसेट्रा। इसके अंदर भी भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट हुआ है because of more emphasis on the personal hygienes and the product related to it. Clear? Even development of the various antiviral and the immunity boosting medicines. तो कोविड-19 को लेकर भी भारत के अंदर कई बार निवेश हो चुका है, जैसा कि पर्सनल प्रोटेक्शन किट होती है, mask, sanitizers, various medical equipments होते हैं, then after antiviral and the immunity boosting medicines, injections ले लीजिए, वैक्सीनेशंस को लेकर ले लीजिए, तो हम लोग सारे का सारा बोल सकते हैं कि ये भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट हो रहा है। ठीक।
यहां पे आ रहा है आपका महाराष्ट्र में कितना है, आंध्र प्रदेश में, गुजरात में, तमिल में कितना है, ये लिस्ट आ रही है। हालांकि ये डाटा के क्वार्टरली फाइनेंशियल ईयर 2020 से 21 का है। क्लियर, इसको फोकस कीजिए यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट इन इंडिया के अकॉर्डिंग ही कहते जो स्टेट्स हैं Tamil, Maharashtra held investors meet और उन्होंने एमओयू साइन किया, memorandum of understanding. Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Karnataka reworked labour law, building land banks, sent proposal to foreign companies. लिखा मेजर चैलेंजेस क्या है, कहते countries slow moving official machinery, arcane lands and the labour law are some of this things preventing foreign companies from bringing in the technology and capital to India. तो आपके चैलेंजेस ये पड़े हैं आपके, जो एक हर्डल्स बोल सकते हो। अब तमिलनाडु के अंदर क्या केस हो गया था, कहते it accounted for 18.63%, जिसके अंदर पैसा निवेश किया गया 97,859 crore in to execute 121 projects. तो 1251 प्रोजेक्ट, सॉरी 1241 प्रोजेक्ट्स को लेकर कितना पैसा निवेश किया, 97,859 crore. The state is also host to 3 of 5 data centers. Clear? कहते the other 2 data centers are proposed in Maharashtra, which was second to Tamil Nadu with the fresh investment. कितना रहेगा महाराष्ट्र के अंदर इन्वेस्टमेंट, 11,228.8 crores. Clear? तो ये एक डाटा है, हालांकि ये डाटा एक बार रिकॉल कर लेना बस, बट ये वाले आपका बाकी पॉइंट इंपॉर्टेंट रहेगा। अब ब्लैक रेन की अगर बात करें तो what do you mean black rain, जो हिरोशिमा नागासाकी पे न्यूक्लियर अटैक हुआ था, तो उसको लेकर ये न्यूज आई है। देखते हैं, लिखा a district court in the Hiroshima recognized survivors of the post explosive black rain due to the atomic bomb incident in the 1945. My mistake, मैंने न्यूक्लियर बोला, atomic bomb in the 1945। Clear है, वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जापान की बोल रही है। कहते who were outside a government defined zone at the time of the event. Clear? Next, the court clear the way for them to receive medical benefits just day before the 75th anniversary of Hiroshima bombing. 1976 में Japanese government used the 1945 study in the Hiroshima to demarcate the area within which people could claim to have affected by the black rain, जो black rain के कारण वो affect हो गए थे, and be recognized as survivor of the nuclear blast. Clear है?
<clears throat> Next आता है as per the then decisions. तो इन डिसीजंस के बाद people who live in that areas, जो उस जगह पे रहते हैं जो अफेक्टेड था, the time of black rain could avail free medical cares, तो उनको फ्री मेडिकल केयर मिलेगा, अदर बेनिफिट्स मिलेंगे if they showed symptoms related to the radiations exposure. अगर वो सिम्टम्स जो रेडिएशंस के एक्सपोजर से होते हैं वो प्रूफ करेंगे, अगर उनको है। Many studies conducted later have shown that black rain could have come down on an area nearly 4 times the size of one demarcated by the government. अब 2015 में क्या हुआ, 84 plaintiffs went to court against the restriction placed on the being recognized as the Hibakusha, the Japanese term for the survivor of the nuclear blast. Important है हमारे लिए, इंपॉर्टेंट है कि जापानीज लैंग्वेज में क्या बोला गया, हिबाकुशा, मतलब the Japanese term for the survivors of the nuclear blast. Clear है? यहां पे लिखा, एस्टिमेट किया गया कि 69% of the buildings in the Hiroshima were destroyed by the atomic bomb. अब उसका डेब्रिस मतलब जो बचा हुआ कचरा था, टुकड़े थे, and soots from this mix with the radioactive fallout from the bomb rose high into the atmosphere in the form of mushroom cloud. अरे कंसेप्ट देखिए, मशरूम क्लाउड इस तरीके का एक बादल बन गया था, और वो क्या था, इस तरीके का क्लाउड था, इस तरीके का क्लाउड था, इस तरीके का। अब वो क्लाउड था आपके डेब्रिस कचरों का, रेडियो एक्टिव पार्टिकल से मिलकर वो मशरूम क्लाउड बन गया था। This material combined with the vapours, अब ये मटेरियल वेपर्स के साथ मिलकर एटमॉस्फेयर के अंदर came down as dark drop of the liquid, जिसको बोला गया ब्लैक रेन। इंपॉर्टेंट, ये चीजें इंपॉर्टेंट है, ये डिफाइन कर रही है कि ब्लैक रेन क्या चीज है। Clear? It has been described as consisting of large greasy drops that are much heavier than the normal raindrop by the survivor. Its impact, अब इसके इंपैक्ट क्या है, कहते हैं black rain is full of highly radioactive material. Study show, तो स्टडी की गई वो शो करते हैं कि exposure to it can result in serious illness. Clear? Sorry. <clears throat> अब यहां पे लिखा 1945 में स्टडी की गई, वो शो करते हैं कि जो ब्लैक रेन है had came down as 29 kilometres, अरे 29 किलोमीटर्स तक ये फैल गया from the ground zero and contaminated everything it came in contact with, and dead fishes were reported floating in the water bodies. Clear? बढ़ते हैं आगे। अगेन यहां पे लिखा about Hiroshima and Nagasaki bombing के लिए कि United States drop atomic bomb on the Hiroshima 6th of August 1945 को, and another one on the Nagasaki 3 days after the Attack of Hiroshima, मतलब 9th of अगस्त। अब एक्सप्लोजन क्या करता है? By the bombs, the result firestorms are believed to have killed 80,000 people. 80,000 people Hiroshima के अंदर डाइड हो गए थे and 40,000 in Nagasaki. The bomb dropped on the Nagasaki was more powerful than the one dropped on the Hiroshima, but it killed fewer people and its effect were confined to a smaller area due to geographical position between the hills. Clear है? The after effects of those bombs still persist in the form of cancer, deformation in the newborn child. और आज भी आप लोग ये हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर जो एटॉमिक बॉम्ब गिराए गए थे उसके इफेक्ट्स आप लोग कैंसर के रूप में देखते हैं, deformation in the bones के देखते हैं in the newly born childrens के अंदर। तो ये कंसेप्ट है। क्लियर? नेक्स्ट न्यूज आती है स्टूडेंट्स अपनी डेयर टू ड्रीम 2.0। तो ये क्या चीज है? बहुत छोटी न्यूज है और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जनरल स्टडीज पेपर 3 के लिए। तो शैल we start? देखिए कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए आज आप लोग। यहां पे लिखा कि defence research and development DRDO ने लॉन्च किया एक इनोवेशन कंटेस्ट जिसको बोला गया dare to dream 2.0 on the fifth death anniversary of the former president of India Dr. APJ Abdul Kalam. Clear? ये DRDO ने लॉन्च किया था fifth death anniversary of former president doctor APJ Abdul Kalam ji की। अब ये क्या चीज है? कहते हैं the dare to dream 2.0 is an open challenge. ये एक ओपन चैलेंज था to promote the innovators and the startups of the country. Clear है? ताकि वो इनोवेशन कर सके डिफेंस के अंदर, एरोस्पेस टेक्नोलॉजीज के अंदर, in the country after the call of Atmanirbhar Bharat, self reliant के अंडर। ये क्या बोल रहे हैं कि इनोवेशन की जाए डिफेंस के अंदर एंड एरोस्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर। और ये लॉन्च किया गया था fifth death anniversary doctor APJ Abdul Kalam, जिसका नाम रखा गया dare to dream 2.0। Clear? Award money थी 10 लाख रुपीस की startups and 5 lakh to the individual category will be given to the winners. Dr. APJ Abdul Kalam is known as the Missile Man of India, बिल्कुल ठीक है, and he was part of many successful projects for the development of the ballistic missiles, satellite launch vehicle technology during his lifetime. Important है ये वाला। तो कहते he was the 11th president of India from 2002 से 2007। क्लियर? आगे चलते हैं। हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है आज की कि tourism in Uttarakhand border villages.
ये लिखते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड, अब सेंटर सरकार ने डिसाइड किया कि boost tourism in the Uttarakhand villages, वो उत्तराखंड के गांव जो चाइना के बॉर्डर के साथ लगते हैं। Uttarakhand share 350 kilometre border with China, important. अरे ये न्यूज क्यों आ गई, इसके पीछे कोई ना कोई तो प्रॉब्लम्स हैं। क्यों? कहते in the backdrop of Galwan valley stand off जो आपको लद्दाख में देखने को मिली, the centre is planning to build second line of defence in the border villages of Uttarakhand by relaxing tourism related activities. Clear? Even बोलते हैं the first step in the directions, तो इसी के तहत जो पहला डायरेक्शंस में हमने कदम उठाया will be to free some parts of Uttarakhand from the inner line permit. Important, याद रखें। एक बार once the inner line permit system is lifted, the state tourism department would encourage houses in the villages to be developed as homestays, which will directly help the village economy. तो वो उस गांव की भी इकोनॉमी को बढ़ाएगा, वो गांव जो चाइना के बॉर्डर के साथ लगते हैं, क्योंकि उत्तराखंड शेयर कर रहा है चाइना के साथ बॉर्डर 350 किलोमीटर का। कहते हैं उत्तराखंड सरकार ने also announce steps to improve critical infrastructures, promote tourism and civilian settlements in the border areas of the state. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? बढ़े आगे। नेक्स्ट बोला, कहते it will ensure safety surveillance of the border villages, troops will get additional support, it will boost economy of the border villages and provide employment, also stop outside the migrations. तो ये outside the migrations को भी रोकेगा, जो इंपॉर्टेंट है। लिखा कि most of the border villages see outward migration owing to lack of the livelihood opportunities. Clear? तो ये था आपका tourism in Uttarakhand border village, जो हमारे लिए जनरल स्टडीज पेपर 2 के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जीएस पेपर 2। क्लियर? और आज की लास्ट न्यूज, इवन जुलाई की लास्ट न्यूज देखते हैं, mapping India's foreign policy, GS paper 2 important है। यहां पे बोलते हैं कि अगर प्रेजेंट की बात की जाए, इंडिया फेस करता है कि India is facing its gravest national security crisis in the 20 years with the China. Concept देखिए, and few other issues with the neighbouring countries. Concept clear है आपको? अब क्यों mapping India's foreign policy news उभर के आई है? In the backdrop of these specially in the neighbourhood setbacks. अब इसी के कारण जो पड़ोसी मुल्क ने सेटबैक किया या हमने किया, it has to reconsider its diplomacy's trajectory. बिल्कुल ठीक है।
नेक्स्ट आता है, in the recent past India was seen as a natural rising power. अगर हम लोग पास्ट में देखें तो भारत एक उभरती हुई ताकत है, राइजिंग पावर कहां पे? In the South Asia and the Indian Ocean region. ये हमने चीज पढ़ी है साउथ एशिया में और इंडियन ओशन रीजन में। क्लियर है ना? क्योंकि इंडियन ओशन में भी भारत एक उभर कर आई है पावर, क्योंकि हमने इंडियन ओशन के ऊपर अपनी पावर को दिखाया भी है, क्योंकि Indian Ocean is mostly used for the world trade. हमने ये पढ़ा भी है कि 33% of the world trade passing through the Indian Ocean. ये चीज हमने इंपॉर्टेंट भी देखी है, ये चीज हमने current affairs के अंदर एक सेशन में भी कवर अप किया है अच्छे से। And was considered the de facto leader of the South Asia Associations for the Regional Cooperation, जिसको सार्क बोला। क्लियर? नेक्स्ट आता है, कहते हैं it has historical and cultural ties. अब हिस्टोरिकल और कल्चरल टाइज हैं नेपाल के साथ। Enjoyed traditional goodwills and influence in the Sri Lanka and the Bangladesh. ये भारत दिखाया गया है कि भारत के हिस्टोरिकल और कल्चरल टाइज है नेपाल के साथ। इवन ट्रेडिशनल गुडविल इन्फ्लुएंसेस है श्रीलंका और बांग्लादेश के साथ हमारा। It had made investment, और भारत ने इन्वेस्टमेंट भी किया है वर्थ बिलियन ऑफ डॉलर्स का, कहां पे? अफगानिस्तान में। Cultivate vibrant ties with the post Taliban stakeholders. यहां पे लिखा ना बिलियन ऑफ डॉलर्स, तो उसके अंदर एक ग्वादर पोर्ट भी देखा हमने ईरान में, जो कल वाले न्यूज में देखा था, जोरांज, ठीक है ना, देलू रमन। आपको वर्ड्स याद आ गए होंगे अफगानिस्तान का नाम सुनकर। हमने वीट को भी एक्सपोर्ट किया था अफगानिस्तान में with the help of Gwadar port, sorry I am sorry, with the help of Chabahar port, not Gwadar port, with the help of Chabahar port. अरे ग्वादर पोर्ट तो चाइना ने बनाया पाकिस्तान में, और the distance between Gwadar port and Chabahar port is 72 kilometres, ये भी हमने कल डिस्कस किया था, ठीक है ना। तो भारत ने अफगानिस्तान को वीट एक्सपोर्ट की थी थ्रू चबार पोर्ट। क्लियर? कहते it had committed itself to multilateralism and Central Asian connectivity projects. अरे वही तो बोल रहा हूं ना, सेंट्रल एशियन कनेक्टिविटी कैसे करेगा ईरान के साथ, बीइंग it's gateway, वो कैसे? स्टूडेंट्स चबार पोर्ट जो अभी हमने डिस्कस किया, and was competing and cooperating with China at the same time. आपने ये कल देखा है, ये पॉइंट को आपने कल बहुत बढ़िया तरीके से फोकस भी किया था कि central Asian connectivity project Bharat कैसे कर रहा है with the help of Chabahar port. हालांकि बैकड्रॉप हो चुका है अब तो, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है, कहते China and India are engaged in the conflicts over the line of actual control in the Ladakh region, which has changed the status quo of both nations. बिल्कुल ठीक।
कहते एक लीड किया, वायलेंट क्लैश हुआ था जून में, जो fatalities for the first time in the 45 years, और ये क्लैश 45 इयर्स में पहली बार हुआ था लद्दाख में, गलवान घाटी में। क्लियर? फिंगर्स को लेकर, कौन सी फिंगर्स है? पैंगोंग सो लेक फिंगर्स को लेकर, ठीक है ना। यहां पे लिखा Nepal has turned hostile having adopted a new map. हमने ये भी न्यूज देखी थी कि नेपाल ने लिपुलेख काला पानी को अपने पॉलिटिकल मैप के अंदर बताया था, तभी तो लिखा है कि having adopted a new map and revived border disputes with India. Clear? Sri Lanka has titled toward China. अब श्रीलंका भी चाइना की तरफ हो रहा है, कहते क्यों? Which is undertaking massive infrastructure projects in the Indian Ocean island which poses a threat to the Indian interest in the Indian Ocean region. Clear? Next आया, recently Iran has dropped India from the Chabahar rail project, ये देख लिया कल हमने, and decided to proceed with the construction on its own. अब कौन कंस्ट्रक्शन कर रहा है? ईरानियन रेलवे कर रही थी ministry, setting delay from the Indian side. क्यों था डिले, ये भी हमने कल फोकस किया था, due to sanctions imposed by the US, वो फियर था भारत को in funding and starting the projects. SAARC has also lost its significance due to some disagreements between the members. Clear? Next आया यहां पे कि यूएस के फैक्टर्स क्या हैं। कहते हैं India's official policy is that it is committed to multilateralism. ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है कि मल्टीलेटरलिज्म है, कमिटमेंट करता है policy Bharat, but there has been a steady erosions in the India's strategic autonomy which predate the current government. Clear? कहते when India started deepening its partnership, जब भारत ने अपने रिश्तों को और गहरा करने की कोशिश की यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, which has a historically necessity, और इसकी necessity भी है, it began steadily alleging its policies with the US interest. Clear? This dilly-dallying to tunes of the policy changes in the Washington coexisted with the India's deepening defense and the military ties with the US. Important. Clear? तो ये डाटा को फोकस करो आप लोग। लिखा है the US, United States चाहता है कि भारत play a bigger role in the Indian Ocean and the Pacific Ocean to contain China rise. Clear? कहते India has been caution of becoming an ally. It has steadily dependent military to military cooperations in the recent past. Logistic exchange memorandum of agreements LEMOA in one example. तो ये एक सबसे बड़ी एग्जाम्पल है कि जब का भारत है वो कॉशन किसके लिए स्टेडली डिपेंडेंट है, सॉरी डिपेंड है मिलिट्री टू मिलिट्री कॉपरेशंस के लिए, और वो उसके लिए एग्जांपल है कि LEMOA logistic exchange memorandum agreement जो साइन हुआ था। लिखा है यहां पे कि these developments of India probably altered Iran China's assessments of India.
क्लियर? अब डोमेस्टिक पॉलिटिक्स देख लेते हैं यहाँ पे, सॉरी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में क्या आता है, कहते हैं टू की डिसीजंस। अब दो डिसीजंस होते हैं जो सरकार लेती है, mainly keeping its domestic audience in mind and have had foreign policy consequences. The first one, अब उसमें सबसे पहला कौन सा था? CAA। Official narrative of the government has been that India is offering Citizenship Amendment Act to persecuted minorities of the selected country in their neighborhood. तो ये एक रोल प्ले कर रहा है ना, की रोल प्ले कर रहा है citizenship amendment act foreign policies को लेकर। यहां पे लिखा the issue is that, अब इसके अंदर प्रॉब्लम्स क्या थी, this move is seen as the regionalization of the domestic problem of the countries in India neighborhood, some of which are long time friends and countries are genuinely upset with the India's move. तो जो लंबे अरसे से दोस्त हुआ करते थे, ये स्टेप्स लेने के कारण भारत के जो नेबर हैं वो थोड़े से परेशान हैं, लिखा है, and countries are genuinely upset with the India's move. ये कहना है डोमेस्टिकली पॉलिटिक्स का जो रिपोर्ट में आया है, लिखा। अब सेकंड डिसीजन क्या है? फर्स्ट डिसीजन हो गया citizenship amendment act, second decision है abrogation of the special status of Jammu and Kashmir. हालांकि ये भारत के इंटरनल मैटर्स हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और जम्मू एंड कश्मीर भारत के इंटरनल मैटर्स हैं, बट फिर भी ये यहां पे लिखा हुआ है क्योंकि जो रिपोर्ट्स प्रोवाइड की गई हैं, जो रिपोर्ट्स में आया और जो हमारे जिसके साथ रिलेशंस अच्छे हैं वो क्या सोच रहे हैं, ये यहां पे लिखा हुआ है। क्लियर है? भारत ऐसा नहीं सोचता है क्योंकि इंडिया के इंटरनल मैटर्स आ रहे हैं। This was another popular move among those who form the support base of the ruling party. India released on updated political map which India released in November, which has become matter of contentions with the Nepal. तो स्टूडेंट्स, मैं आज का सेशन यहीं तक खत्म करता हूं। किसी को आज के सेशन के अंदर भी प्रॉब्लम है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, यानी कि कोई प्रॉब्लम रहती है, कोई ऐसी न्यूज़ का कोई ऐसा पॉइंट जो समझ में ना आया हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखकर बताइएगा। और बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, हम लोग इसी तरीके से अगले मंथ को भी शुरू कर देंगे और बड़े एक्सप्लेन मैनर से करेंगे। क्लियर है? और एक रिक्वेस्ट करता हूं, और आप लोग इसको कॉन्टिन्यूटी में देखते रहें और इसको मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें। Thank you friends.